हेलो, मैं doctor Rao doctor Rao aesthetics से। मैं एक प्लास्टिक सर्जन हूँ और मैं Gurgaon में प्रैक्टिस करता हूँ। आज हम जो एक टॉपिक डिस्कस करेंगे वो बहुत कॉमन है, बहुत से लोग इसके बारे में जानना चाहते हैं और बहुत मन में एक डाउट्स हैं कि ये क्या होता है। वो है कि पेनिस का साइज़ क्या होता है, नॉर्मल penissize क्या होता है। इसके बारे में दोस्तों से पता लगता है, कहीं मैगजीन्स में पढ़ लेते हैं, गलत गलत इन्फॉर्मेशन होती है और एक तरह की मन के अंदर एक कुंठा, एक तरह का इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स कि हमारा साइज़ पता नहीं ठीक है कि नहीं, कहीं है मेरा कम साइज़ है, तो ये सब चीज़ें रह जाती है। तो उसको क्लियर करने के लिए मैंने सोचा कि एक हम एक वीडियो बनाते हैं जिसमें हम एग्जैक्टली बताते हैं कि पेनिस का साइज़ कितना होता है, जो कि टोटली साइंटिफिक हो, साइंटिफिक स्टडीज़ पे बेस्ड हो। तो देखिए, बहुत ये जानने के लायक है कि बहुत लोग सोचते हैं कि पेनिस का साइज़, बहुत लोगों में तो ये भी डाउट होता है कि कभी छोटा हो जाता है, कभी बड़ा हो जाता है। तो जो पेनिस का साइज़ है वो वेरिएशन होती है उसमें। कुछ लोगों में वो दो तरह की उसमें वैरायटी होती है, कुछ लोगों में उसमें वेरिएशन बहुत ज़्यादा होती है, कुछ में कम होती है। तो वो किस टाइम, दिन के किस टाइम पे आप देख रहे हैं, उस वक्त अराउजल कितना है, पेशेंट क्या देख रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि वो कोई ऐसी मैगजीन्स देख रहा हो, फ़ोन साइट्स देख रहा हो, तो उसका ऑफकोर्स साइज़ बड़ा होगा। वो क्या सोच रहा है, उस रूम का टेम्परेचर कितना है, अगर रूम का टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो penissize बड़ा होगा, कम होगा तो पेनिस श्रिंक कर जाएगा। वो उस वक्त कितना कंफर्टेबल है, कहीं उसको एंग्जाइटी में तो नहीं है, कहीं किसी स्ट्रेस में नहीं तो नहीं है। अगर एंग्जाइटी में होगा, स्ट्रेस में होगा तो पेनिस का साइज़ छोटा हो जाएगा। और वो कितनी स्पोर्ट्स खेलता है, कितनी स्पोर्ट्स एक्टिविटी करता है, उस वक्त कितनी स्पोर्ट्स एक्टिविटी कर रहा है, उसकी सेक्सुअल लाइफ कितनी एक्टिव है। जितनी ज़्यादा सेक्सुअल लाइफ एक्टिव होगी उतना ही पेनिस ज़्यादा बड़े साइज़ का रहेगा सेम ही पर्सन में। तो ये सब वेरियस रीजंस होते हैं कि एक ही आदमी में दिन के किस टाइम पे कितना साइज होगा, तो वो ऊपर या नीचे बढ़ता रहता है। अब हम इसमें डिस्कस करेंगे कि हमने कि इसकी मेजरमेंट कैसे करते हैं। तो देखिए, इसमें ऐसा है, इसमें बहुत स्टडीज़ आई जिसमें ये देखा गया कि इसको मेजर कैसे किया जाए। जब ये देखा गया कि पेशेंट्स को या पर्सन को खुद कहा कि आप लोग एक स्टडी में कि खुद मेजर करके बताओ, तो उन्होंने अपने पेनिस के साइज़ को ज़्यादा बताया। लेकिन जब लोगों ने इसको मेजर किया, जो साइंटिस्ट ने मेजर किया या अपने क्लिनिक में मेजर किया, तो इस साइज़ को कम पाया गया। तो जो एवरेज साइज़ है वो है, जो स्टडी हुई 2015 में, एवरेज साइज़ जो फ्लैसिड पेनिस है, मतलब जिसमें अभी इरेक्शन नहीं है, उस पेनिस की 3.5 इंच जो है वो एवरेज लेंथ पाई गई। एवरेज का मतलब है कि ज़्यादातर लोगों की इसके आसपास की लेंथ थी और कुछ लोगों की इससे ज़्यादा थी, कुछ लोगों की इससे कम थी, लेकिन ज़्यादातर की जो एवरेज निकाली गई सबकी, यानी 100 लोग थे उन सबकी लेंथ को बड़ा कर दिया, जमा कर दिया गया और सौ से डिवाइड कर दिया गया तो 3.5 इंच निकली। और इरेक्ट होने पर, मतलब इरेक्शन आने पर, खड़ा होने पर पेनिस के, वो 5.17 इंच निकली। तो कि जो कि जब उनको खुद स्टडी करने के लिए कहा गया तो उन्होंने उसकी इंच, अपनी लेंथ को 6 इंच से भी ऊपर बता दिया, लेकिन एक्चुअल में 5.17 इंच थी। फिर इसका जो सरकमफ्रेंस नापा गया वो था 4.39 इंच। तो ये हमने बताया साढ़े तीन इंच बिना इरेक्शन के, 5.17 इंच इरेक्शन के साथ, और जो सरकमफ्रेंस है वो है 4.59 इंच, इतना सरकमफ्रेंस देखा गया। तो ये पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट है कि इसकी ग्रोथ कैसे होती है पेनिस की। जो पेनिस की ग्रोथ है, जब बच्चा पैदा होता है उससे पाँच साल तक बढ़ता है, पेनिस बढ़ता चला जाता है। शुरू में वो चार सेंटीमीटर का होता है आमतौर पे एवरेज, और वो पाँच साल तक बढ़ता है। फिर ग्रोथ रुक जाती है पेनिस की और प्यूबर्टी तक उसकी ग्रोथ नहीं होती, यानी जब तक दाढ़ी मूछ नहीं आती तब तक पेनिस भी बड़ा नहीं होता। फिर दोबारा एक दूसरी स्पर्ट आती है जिसमें पेनिस बड़ा होता है और सत्रह साल तक पेनिस की जो एवरेज, जो लेंथ है, जो गर्थ है, वो बढ़ती चली जाती है। अब हम ये मानेंगे, इसमें हम ये कहेंगे कि क्या पेनिस का साइज़ को आप किसी बॉडी पार्ट से, बहुत से लोग ये कहते हैं कि पेनिस का साइज़ आपके हाथ के बराबर होता है आमतौर पर, या पैर के बराबर होता है, या जूते के साइज़ के बराबर स्ट्रेच पेनिस लेंथ होती है। ऐसा जो रिलेशन हुआ, को रिलेशन हुआ, वो उसको सही नहीं पाया गया। कुछ ने तो ये भी कहा, जापान में स्टडी हुई कि नाक के बराबर होता है, लेकिन ये सब गलत थी बातें, ऐसा नहीं, मैं ये नहीं कहूँगा कि गलत थी, लेकिन को रिलेशन बहुत कम थी। जिस एक चीज़ का कोरिलेशन पाया गया वो पाया गया कि जिनकी रिंग फिंगर उनकी इंडेक्स फिंगर से बड़ी होती है उसमें पेनिस का साइज बड़ा होता है। तो एक ये इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि जिनकी रिंग फिंगर का पेनिस के साइज से रिलेशन होता है। एक इसमें बहुत बड़ी बात है जो लोग बोलते हैं कि एक मिसकंसेप्शन है कि कुछ लोगों का, जैसे जो निग्रोज हैं या जो ब्लैक्स हैं, उनका penissize बड़ा होगा, अफ्रीकन्स का penissize बड़ा होगा एज कंपेयर टू कोकेशियंस या फिर जो इंडियंस है या एशियंस है। ऐसा बहुत सी पहले ऐसे स्टडीज आई थी जब उनसे खुद बोला गया था, लेकिन जब इस साइंटिफिक स्टडी की अमेरिका में स्टडी हुई रिसेंटली तो देखा गया कि बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, चाहे वो इंडियन हो, चाहे वो अमेरिकन हो, चाहे वो ब्लैक्स हो, चाहे वो कोकेशियंस हो, मैक्सिकन हो, लगभग सभी में जो पेनिस का साइज़ है वो इसी साइज़ का रहता है, 5.17 इंच एवरेज हर रेस की यही है। तो ऐसा मानना ये पॉर्न साइट्स में देख के कि भाई उनका ब्लैक्स का बहुत ज़्यादा बड़ा है या एशियंस का या जो चाइनीज़ है उनका छोटा है, इस तरह की बात नहीं है।
अब बहुत से लोग इसमें एक क्वेश्चन पूछते हैं कि फीमेल्स को कितना penissize चाहिए, तो इसका एक सर्वे किया गया जिसमें पूछा गया फीमेल्स से कि भाई आपको कितना penissize एडिक्वेट है, आपको क्या लगता है कि क्या penissize एडिक्वेट है। तो फीमेल्स ने, बड़ी इंटरेस्टिंग हमारे पास डेटा है, फीमेल्स ने कहा कि उनकी जो लेंथ है वो 16.3 सेंटीमीटर मेल के पेनिस की होनी चाहिए इरेक्शन के बाद, और जब हमने बताया कितनी होती है 5.17 इंच, मतलब 13.12 सेंटीमीटर के करीब होती है। तो फीमेल्स को उससे 3 सेंटीमीटर लंबा पेनिस चाहिए था जितनी एवरेज पेनिस लेंथ होती है। और सरकमफ्रेंस जो एवरेज होता है वो होता है 11.6 सेंटीमीटर, जिसको मैंने 4.5 इंच बताया था, 11.6 सेंटीमीटर उनको चाहिए होता है 12.7 सेंटीमीटर। तो जो फीमेल्स की चाहत है वो जितने मेल्स का एवरेज पेनिस होता है उससे ज़्यादा होती है। जब फीमेल से ये पूछा गया कि उनको क्या चाहिए तो ज़्यादातर लोगों ने, ज़्यादातर फीमेल्स ने कहा यस, उनको एक लेंथ, जो लेंथ है पेनिस की वो भी ज़्यादा होनी चाहिए और गर्थ भी ज़्यादा होनी चाहिए। लेकिन 33% फीमेल्स ने गर्थ को पसंद किया, 21% फीमेल्स ने लेंथ को पसंद किया। तो ये तो डेफिनेटली एस्टेब्लिश हो गया कि हाँ, उनको लेंथ, लंबा लेंथ का और लंबा गर्थ का पेनिस पसंद है और उसमें भी गर्थ ज़्यादा पसंद है। तो ये एक स्टडीज़ में पाया गया, यूएस में स्टडी हुई थी। अब ये बात हुई कि जब उनको फोटोग्राफ्स दिखाए गए फीमेल्स को तो उसमें उन्होंने क्या कहा, तो उसमें भी मेरे पास डाटा है, मैंने इकट्ठा किया इसमें कि उन्होंने कहा कि जिस जब उनको डिफरेंट फोटोग्राफ्स दिखा गई तो जो मेल्स लंबे साइज़ के थे और उनका पेनिस भी लंबा साइज़ का था, ज़्यादातर फीमेल्स को वही पसंद आए, छोटे मेल्स और छोटे पेनिस का साइज़ नहीं पसंद आया। तो ये देखा गया कि फीमेल्स भी इस चीज़ को प्रेफरेंस देती है, जबकि आप पढ़ेंगे, आपने कहीं सुना होगा या कोई डॉक्टर भी बताते होंगे या कुछ है, नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होता। जी नहीं, जो स्टडीज़ हुई, जो उनसे पूछा गया, इंटरनेट पे पूछा गया, तो उन्होंने यही जवाब दिया कि यस, उनको जितनी एवरेज लेंथ है उससे थोड़ा लंबा और थोड़ा मोटा पेनिस पसंद है। अब हम इस पे हम डिस्कस करेंगे कि evolution किस तरह से पेनिस बड़ा होता गया। मैं आपको जाके बता, हैरानी होगी, जो प्राइमेट्स होते हैं जैसे चिंपैंजी है, गोरिल्ला है, ह्यूमन बींग्स है, आपने जानते होंगे कि ह्यूमन बींग्स लगभग हम उनसे ही रिलेटेड हैं। तो जो ह्यूमन पेनिस है वो सबसे बड़ा पेनिस है, इवन गोरिल्ला जो कि इतना बड़ा होता है शरीर में, उससे भी बड़ा पेनिस है अपने शरीर शरीर के अनुपात से। तो ऐसा क्यों हुआ कि ह्यूमन बींग्स में पेनिस का साइज इतना बड़ा होता चला गया उनके शरीर के अनुपात से, किसी और जानवर से, खासतौर पे प्राइमेट से, यानी गोरिल्ला, चिंपैंजी, औरंगुटान तो वो इसलिए हुआ कि जैसे जैसे evolution हुई, ह्यूमंस में दिमाग डेवलप होता गया, तो जो वेजाइना थी उसको बड़ा होने लगी, क्योंकि उसमें से बच्चा निकलना था जिसका दिमाग ज़्यादा बड़ा था। ह्यूमंस का दिमाग गोरिल्ला से, चिंपैंजी से ज़्यादा बड़ा होता है, तो जब वो बाहर निकलता है तो उसके हिसाब से वेजाइना भी धीरे धीरे, जब फीमेल्स खड़ी हुई, जब इंसान पहले तो पैरों पे हाथों पे चलते थे, जब वो खड़े हुए तो उनकी वेजाइना, उनका दिमाग भी बड़ा होने लगा उनके बच्चों का, तो वेजाइना भी साइज में बड़ी होगी। तो उन्होंने सेक्सुअल प्लेजर के लिए उन्हीं मेल्स को चुना जिनके पेनिस बड़े साइज के थे। तो इस कारण से धीरे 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 जो ह्यूमंस का पेनिस का साइज था वो अपने क्लोज रिलेटिव्स जो कि गोरिल्ला है, चिंपैंजी है, उनसे बड़ा होता चला गया। अब मैं इसमें एक और लास्ट बताऊंगा, ये तो हमने साइंस के बारे में बात की, अब लास्ट में इसमें मैं बताना चाहूँगा कि आयुर्वेद में जो हमारी पुरानी कामसूत्र है उसमें क्या कहा गया है। उसमें उन्होंने कहा कि जिनका सात से दस सेंटीमीटर का साइज होगा उन्होंने उनको खरगोश की कैटेगरी में रखा। दस से सोलह सेंटीमीटर के साइज को उन्होंने बुल्स यानी सांड की कैटेगरी में रखा लड़के, और जिनका सोलह से बीस सेंटीमीटर है उनको घोड़े की कैटेगरी में रख, कैटेगरी में रखा। तो हर कल्चर में हर साल से सदियों से पेनिस के साइज से बहुत ज़्यादा ऑब्सेशन है, लोग जानना चाहते हैं कि वो कितना साइज़ होता है, वो कितना बड़ा होता है। और ये सिर्फ इंडिया में नहीं था, ये रोमन में था, ये ग्रीक्स में था, ये चाइना में था, ये जापान में था। तो ये आज मैंने इसका कुछ डाटा आपको बताया। फिर भी दोबारा से रिवाइज कर देता हूँ कि जो नॉर्मल फ्लैसिड पेनिस की लेंथ है वो साढ़े तीन इंच, इरेक्ट होने के बाद five point one seven inch और सर्कमफ्रेंस 4.59 इंच होता है एवरेज जब देखा गया। लेकिन फीमेल को इससे तीन सेंटीमीटर लंबा यानी लगभग एक इंच से कुछ लंबा और लगभग एक इंच चौड़ा पेनिस ज़्यादा पसंद आता है जब उनसे पूछा गया। तो जब उनकी स्टडी की गई थी, उन्होंने जिस मॉडल को चूज़ किया, पेनिस के जिस मॉडल को चूज़ किया ह्यूमन बींग्स में, तो उस स्टडी में। तो ये पेनिस के बारे में मैं आज बताना चाहता था। अगर हो सकता है, मुझे लगता है कि आपके कुछ डाउट्स क्लियर हुए होंगे। हमारा ये जो क्लिनिक है, हम अपने क्लिनिक में बहुत तरह की पेनिस को लंबा और मोटा करने की सर्जरीज भी करते रहते हैं। बहुत से हमने पुराने दूसरे जो हमारा चैनल है उसमें वीडियो भी डाले हैं। आप इन नंबर पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और आप हमसे मिल भी सकते हैं। Gurgaon में हमारा क्लिनिक है जो सभी दिन दस बजे से सात बजे तक ओपन होता है। Thank you very much.